नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हाल बेहाल छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। नेट लगाते समय आप न करें ये गलतियाँ जो हमसे हुई हैं। तो ये नेट इस तरह चिर गया है और लगातार आने वाली तेज़ हवाओं और आंधियों ने ये हाल इसका किया है। तो पहला कारण तो ये है कि ये नेट पुराना है तो थोड़ा कमज़ोर हो गया है। नेट दो साल से ज़्यादा ढंग से चलता नहीं है। लेकिन दूसरा एक कारण और भी है जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है, जो मैं आपको बताना बताना चाहूँगी कि हम पूरी प्लानिंग करके पूरा फ्रेम बना के, लोहे का फ्रेम बना के नेट लगाते हैं और इस चौकोर फ्रेम के बीच में भी हम अगर मोटे पाइप बेल्ट करा देते हैं उसके तो नेट आराम से टिक जाता है। और जब हवा में टकराता है तो उस चौकोर फ्रेम में कहीं कोई नोक नहीं होती तो उससे रगड़ नहीं खाता। हमने क्या किया, जो बीच के पार्टीशन बनाए हैं वो जुगाड़ करके पुराने बांस पुराने तार जोड़कर उनको बांध के किया है। तो जहाँ बांधा है वहाँ तार के टुकड़े की नोक निकली है, किसी जो हमने बिजली का वायर बांधा है उसके अंदर से कुछ तार की नोक निकली है। तो जब तेज़ हवाएं आईं तो वो निकले हुए तारों की नोकों में ये फंसा और एक चीरा उस तार ने लगाया। ये देखिए, ये हमारी जुगाड़ का ही है हिसाब सब। तो वो जुगाड़ भी सब टूट टाट गई तेज़ आंधियों में। तो यदि हम प्रॉपर प्लान करके सही तरीके से लोहे के फ्रेम का एक बढ़िया सा व्यवस्था करेंगे, फिर नेट लगाएंगे तो ये स्थिति नहीं होगी। साथ ही नेट में हम पजामे की नाड़े की तरह मोड़ के नेफा बना के जिसे हम कहते हैं और एक रस्सी डालेंगे तब भी नेट इस तरह चिरेगा नहीं और खींच के टाइट बांधेंगे। मैं मुझे पता है कि मेरा ये नेट बहुत अच्छी तरह से बंधा नहीं था। और एक चीज़ है कि नेट को चारों तरफ से भी बंद नहीं करें। अगर नेट में हवा आती है, एक तरफ से आती है और दूसरी तरफ से पास होके निकल जाती है तो इतना नुकसान नहीं होता। दूसरी तरफ देखिए कि नेट नहीं है तो धूप इतनी तेज़ है कि अडेनियम के पौधे झुलसने लगे हैं। अब प्रश्न यह है कि मैं करूँगी क्या। उस नेट के नीचे कुछ मेरे इंडोर प्लांट भी रखे हैं। बाकी बड़े टब तो देखिए वैसे भी अब फ्रूटिंग नहीं कर रहे हैं और इसमें जो ये हरियाली है ये मैंने इसलिए छोड़ दी है कि ये ग्रीन मल्चिंग का काम कर रही है और निकट भविष्य में जल्दी ही मैं सारे ये टब पलट के इनकी मिट्टी स्टरलाइज करूँगी जो खाली हो गए हैं। उसके लिए मैं एक मज़दूर लगाऊंगी क्योंकि अब धूप में काम करना संभव नहीं हो रहा।
या फिर रात में काम किया जाए। तो मैं आधी से ज़्यादा छत खाली कर दूँगी। खाली वैसे भी है। हाँ, ये सजावटी पौधे जो रखे हैं, क्रोटन है, कुछ स्नेक प्लांट है, सेंसिवेरिया है, इसमें अगर लगेगा कि कुछ अगर धूप से डैमेज हो रहा है, ये देखिए मनी प्लांट इतनी सारी रखी है, ये तो सच में कल की धूप में मुरझा ही गया, ये डायरेक्ट सनलाइट में आ गया। और ये क्रोटन है तो और ये देखिए मनी प्लांट, तो ये घर में नीचे जगह नहीं है तो मैंने ऊपर रखा। ये कद्दू की बेल पूरी तरह कुमला गई है, तो बेलें जो दो चार बची हैं वो ख़त्म कर दूंगी, क्योंकि बेलों में जो फ्रूटिंग अब हो रही है ना, वो बहुत छोटे फल हो रहे हैं। तो ये एक टिप भी बताऊं कि गर्मियों में आप ये कोशिश ना करें, आप पानी देते रहेंगे, हरा भरा बना रहेगा और फ्रूटिंग अच्छी नहीं होगी। ये मैं अपने अनुभव से बता रही हूँ। फिर आप पूछेंगे कि कुछ चैनल्स पर जो कि प्रोफेशनल है वहाँ फ्रूटिंग भी दिख रही है, हरा भरा बगीचा भी दिख रहा है, तो वो एक दुकान है। जब आपकी दुकान होती है तब आप हर हालत में दुकान में माल भर के रखते हैं। तो जो चैनल जिनकी वेबसाइट है, जो प्रोफेशनल हैं, वे एक रुपये की जगह दस रुपये खर्च करके भी बगीचा हरा भरा रखते हैं। ये देखिए लौकी की बेलें हैं, महीने भर की हो गई लेकिन ग्रोथ नहीं ले रही। तो हाँ, अगर आप कोई चैनल चलाते हैं, आप प्रोफेशनल हैं, तो आप एक्स्ट्रा केयर करके, एक्स्ट्रा केयर से मेरा मतलब है मिट्टी में खूब सारा कोकोपीट डाल दें, वर्मी कंपोस्ट डाल दें, और दोनों वक्त आप पानी का फुहारा करें, कुछ आप लिक्विड न्यूट्रिएंट्स भी डालेंगे, ग्रोथ हार्मोन्स भी डालेंगे जो कि ऑर्गेनिक तरीके से भी मार्केट में आते हैं। तो किसी भी तरह करके, क्योंकि आपका वो बिजनेस है, हाँ बगीचा ज़िंदा रखा जा सकता है और फ्रूटिंग भी हो जाएगी। लेकिन हम जो आम जनता हैं, जो हम लाभ और हानि का गणित रखते हैं, तो हमें सब्जियां अगर लेना है, शौकिया हम गार्डनिंग कर रहे हैं, तो हम ये एक, एक दो महीना स्किप कर जाएं, हमको उसमें नुकसान होगा। जितना हम लगाएंगे उसके बावजूद भी हमें सब्जियां बहुत अच्छी खाने को नहीं मिलेंगी। देखो मैं बैंगन की हार्वेस्टिंग कर रही हूँ, तो आप इस झांसे में नहीं आए कि दूसरे चैनल पर अगर इस सीज़न में सब्जियां हो रही हैं जो प्रोफेशनल हैं तो आपके यहाँ भी हो जाएंगी। आप करके देख लेना, मैं हमेशा यही कहती हूँ, मैं बिल्कुल सच्ची सच्ची बात बता रही हूँ। देखो पौधे लगे हैं, हरियाली है, मैं आपको रिकॉर्डिंग करके भी दिखा रही हूँ, लेकिन लौकी की बेल ने तीन लौकियाँ दी और अब वो ख़त्म हो गई। कद्दू की बेल ने सिर्फ एक कद्दू दिया और वो ख़त्म हो गई। और अब मैं बिल्कुल प्रैक्टिकल है उस पर आऊँगी, मैं वो बेलें हटा दूँगी, मिट्टी पे काम करूँगी, मिट्टी को कुछ आराम दूँगी और आपको मैं नॉलेज देती रहूँगी। आपसे कहूँगी कि आपको क्या नॉलेज चाहिए, क्योंकि छत का अब नया नया ओवरव्यू मेरे पास नहीं होगा।
तो आपको जो नॉलेज चाहिए वो प्रश्न आप मेरे इस चैनल पर छोड़ दें, उनके उत्तर में मैं आप, आपको नॉलेजेबल वीडियो बनाऊंगी, ज्ञान दूंगी आपको कि क्या करना है क्या नहीं करना है। और हाँ, मैं, मैं रोज़ भी वीडियो नहीं डाल पाऊँगी क्योंकि रोज़ दिखाने के लिए कुछ होना भी चाहिए। ये उजड़ा बगीचा मैं रोज़ रोज़ कहाँ तक दिखाऊंगी। तो ठीक है, करते हैं कुछ नया। और मैं, मैं फिर से पूरा समेट के, मतलब गमले पलट के, पूरी छत का हुलिया बदल के ये काम मैं करूँगी। बरसात आने के बाद मौसम थोड़ा ठंडा होगा, फिर नए सिरे से गमले जमा कर और नए बीज नए पौधे आपको लगा के, आप मायूस मत होना कि ये ऐसे कैसे हो रहा है, ये प्रकृति का हिस्सा है। गर्मी में पूरी खेती भी, किसानों के खेत भी खाली पड़े रहते हैं, तो ये एक सामान्य बात है। और मैं ये हर साल ये करती हूँ, मेरे साथ हर साल यही होता है। नेट ज़रूर इस साल फट गया है, पर उससे मेरी कार्य प्रणाली में कोई अंतर नहीं आने वाला। मैं कुछ दिन के लिए ब्रेक दूंगी, फलदार पौधे बने रहेंगे, ऑर्नामेंटल बने रहेंगे, जो पेरेनियल प्लांट हैं वो भी सब बने रहेंगे। तो उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी।
बाकी खत्म करो।
नेट लगाते समय आप भी रहेंगे सावधान, और वीडियो अच्छा लग गया हो तो फिर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें। और हाँ, प्रश्न ज़रूर छोड़ें, उन्हीं प्रश्नों को लेकर मैं अगले वीडियो बनाऊंगी। नमस्कार।